दोस्तों, आधार कार्ड को पैन कार्ड के साथ में लिंक करना बहुत ही आसान है और आप मात्र दो मिनट में घर बैठे अपने मोबाइल phone se ये काम कर सकते हैं। लेकिन गाइज, आपको इस वीडियो को पूरा देखना है क्योंकि मार्केट में दो चीज़ें बहुत गलत चल रही है। पहली चीज़ तो ये कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका आधार कार्ड पैन कार्ड से पहले से ही लिंक है, लेकिन वो गलती क्या कर रहे हैं कि वो बिना चेक किए हुए खुद चेक नहीं कर रहे हैं, डायरेक्टली जा रहे हैं साइबर कैफे में, किसी भी कंप्यूटर की दुकान पे जा रहे हैं, या फिर वो किसी से पूछ रहे हैं कि मेरा आधार कार्ड को लिंक कर दो पैन कार्ड के साथ में। वहां पर उनका पहले से ही लिंक है, लेकिन उनसे एक हज़ार रुपये की जो यहाँ पर पेमेंट है ना वो ले ली जाती है और उनको इसमें नुकसान होता है, उनको पता भी नहीं चलता है। और दूसरी चीज़ ये गाइस कि बहुत सारी यूट्यूब पर वीडियोज़ आपको मिल जाती है जहाँ पर बताया जा रहा है कि यहाँ पर ना आपको बिना एक हज़ार रुपये की लेट पेमेंट के आप फ्री में अपने आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक कर पाएंगे। तो क्या है इसमें सच्चाई और कैसे आपको खुद से चेक करना है, चलिए जानते हैं। अपने मोबाइल फ़ोन पर आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। अब आप यहाँ पर सर्च करेंगे income tax और सर्च करते ही आपके सामने यहाँ पर website खुलकर आ जाएगी income tax डिपार्टमेंट। इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और income tax dot G O V dot in की website आपके सामने खुलकर आ जाएगी। अब आप नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा लिंक आधार। उसके बाद ये वाला पेज आपके सामने खुलकर आ चुका है। अब आप यहाँ पर अपना pan number, aadhaar number को एंटर कर लेंगे। हमने एंटर कर लिया है। अब हम नीचे आएंगे और यहाँ पर हम क्लिक करेंगे वैलिडेट के ऊपर। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने अगर इस तरीके से ऑप्शन आता है payment detail not found for this PAN, तो आपको यहाँ पर जो है इसको कंटिन्यू टू पे पर क्लिक करना होगा। लेकिन दोस्तों, अगर आपके सामने इस तरीके से यहाँ पर मैसेज आता है कि your PAN number this already linked to given Aadhaar, तो यहाँ पर आपको आधार कार्ड को अपने पैन के साथ में लिंक करने की जरूरत नहीं है। फिलहाल इस पैन कार्ड के साथ में आधार कार्ड लिंक नहीं है, तो हमें करना होगा continue to pay through e pay tax के ऊपर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर दोबारा से अपना pan number को एंटर करना है और वही pan number आप दोबारा से यहाँ पर एंटर कर लेंगे। अपना मोबाइल नंबर आप यहाँ पर एंटर करेंगे। हमने यहाँ पर डिटेल्स फिलअप कर लिया है। अब हम क्लिक करेंगे कंटिन्यू। अब आपके नंबर पर एक ओटीपी मैसेज आएगा, वन टाइम पासवर्ड, उस ओटीपी को आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। तो हमने यहाँ पर ओटीपी को फिलअप कर लिया है। उसके बाद हम करेंगे कंटिन्यू। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से ऑप्शंस आ जाएगा। अब आपको सिंपली यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। अब आपके सामने यहाँ पर पेमेंट करने के बहुत सारे अलग-अलग ऑप्शंस आ जाएंगे, तो आपको यहाँ पर जो है सेलेक्ट करना होगा income tax और इसके नीचे एक प्रोसीड का ऑप्शन दिया गया है, आपको प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है। अब आप असेसमेंट ईयर यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे, जो लेटेस्ट वाला है तेईस चौबीस, इसको आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद टाइप ऑफ पेमेंट में आपको यहाँ पर जो सेलेक्ट करना होगा अदर रिसिप्ट 500। अब यहाँ पर सब टाइप ऑफ पेमेंट में आपको सेलेक्ट करना है fee for delay in linking PAN with Aadhaar, तो आपको पहले वाले ऑप्शन को चूज करना है। उसके बाद कंटिन्यू करेंगे। अब यहाँ पर एक और पेज खुलकर आएगा, तो आपको लास्ट में आना है और यहाँ पर 1000 की जो यहाँ पर फीस दिख रही है उसको आपको यहाँ पर सिंपली कंटिन्यू करना है। अब यहाँ पर आपको पेमेंट करना होगा, तो पेमेंट आप कैसे करना चाहते हैं, नेट बैंकिंग से या अपने डेबिट कार्ड से, यानी कि एटीएम कार्ड से। अगर एटीएम कार्ड से करना चाहते हैं सेलेक्ट करके आप यहाँ पर जिस भी बैंक का एटीएम यूज कर रहे हैं उसको आपको सेलेक्ट करना होगा।
जैसे कि हम मान के चले कि आईसीआईसीआई बैंक का यहाँ पर जो है एटीएम कार्ड को यूज़ करना चाहते हैं तो हमें यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा आईसीआईसीआई बैंक। उसके बाद हम यहाँ पर कंटिन्यू करेंगे। एक बार आप अपनी सारी डिटेल्स को एक बार दोबारा से रीचेक कर लेंगे, यानी कि रिव्यू कर लेंगे और उसके बाद आप यहाँ पर करेंगे पे नाउ. अब आपके सामने इस तरीके से यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन दिखाई जाएगी तो आपको लास्ट में आना है और इस बॉक्स को आपको टिक करना है I agree और यहाँ पर आप करेंगे submit to bank. Details fill up करने के बाद आप यहाँ पर पे पर क्लिक कर देंगे। अब आपके बैंक के साथ में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी मैसेज आएगा, वन टाइम पासवर्ड, उस ओटीपी को आप यहाँ पर जो है फिलअप करेंगे। उसके बाद आप पे पर क्लिक करेंगे। पेमेंट जैसे ही आपके यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी, आपके सामने यहाँ पर चालान का जो पेमेंट होती है, रिसिप्ट होती है, उसको डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको सिंपली यहाँ पर इसको डाउनलोड कर लेना है। इस तरीके से आपको यहाँ पर जो है चालान नजर आ जाएगा। जब भी आप पेमेंट करते हैं तो उसके बाद आपको 24 घंटे का वेट करना होता है। दोबारा से आपको जो है वही प्रोसेस फॉलो करना होगा। क्रोम ब्राउजर में आएंगे, income tax सर्च करेंगे और यहाँ पर income tax की website में दोबारा से आपको जाना है और दोबारा से आपको क्लिक करना होगा लिंक आधार के ऊपर। अब आपको यहाँ पर अपना aadhaar number और अपना pan number दोबारा से एंटर कर लेना है। उसके बाद आप यहाँ पर दोबारा से वैलिडेट के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा तो आपको सिंपली इसको कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। अब आपका जो भी आधार कार्ड पर पूरा नाम है आप अपना नाम यहाँ पर एंटर कर लेंगे इस बॉक्स के अंदर। उसके बाद यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर को एंटर कर लेंगे और यहाँ पर आपको दोनों बॉक्स को टिक कर लेना है। उसके बाद लिंक आधार के ऊपर आप क्लिक करेंगे। अब आपके नंबर पर एक ओटीपी मैसेज आएगा, वन टाइम पासवर्ड, उसको आप यहाँ पर एंटर कर लेंगे। उसके बाद वैलिडेट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर बताया जा रहा है your request for Aadhaar PAN linking has been sent to UIDAI for validation, यानी कि अब आपकी रिक्वेस्ट जो है यूआईडीएआई के पास भेजी जाएगी और उसके बाद वहां से इसको वेरीफाई करने के बाद आपका जो है आधार कार्ड के साथ में पैन कार्ड इजीली लिंक हो जाएगा। जब आपका लिंक हो जाएगा तो आप उसको इजीली चेक भी कर सकते हैं। income tax की website पर आकर लिंक आधार के ऊपर दोबारा क्लिक करके आप यहाँ पर अपना aadhaar number, pan number को एंटर करके आप वैलिडेशन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर इस तरीके से बताया जाता है कि आपका जो है इजीली लिंक हो चुका है। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से अपने आधार कार्ड को पैन कार्ड के साथ में लिंक कर पाएंगे।